नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Basic Siksha पे। और बीएचयू के काउंसलिंग का रिजल्ट कब आएगा ये बीएचयू ने बता दिया है। अभी अभी बीएचयू ने एक नोटिफिकेशन रिलीज किया अपनी वेबसाइट पे जहां से रजिस्ट्रेशन हो रहा है, और उसमें उन्होंने बताया है कि राउंड वन का जो अलॉटमेंट रिजल्ट है वो सत्रह तारीख को आएगा। डीयू का सोलह तारीख को आना है और बीएचयू का सत्रह तारीख को आएगा। तो बच्चों के पास एक क्लियर कट ऑप्शन होगा कि वो डिसाइड कर पाएंगे कहां एडमिशन लेना है। और भी देखिए नीचे यहां पे एक इंपॉर्टेंट चीज है, allotted candidate can submit the requisite admission fees online up to twenty August। तीन दिनों का समय दिया जा रहा है जो कि पर्याप्त समय है और आपके सामने डिसीजन लेने का पूरा समय होगा कि आप डीयू में लेंगे कि बीएचयू में लेंगे, ठीक है। ऐसे ही डीयू में भी आपको दो दिनों का समय दिया जाता है, ठीक है, कि जब भी आपको सीट ऑफर की जाती है, मतलब आपको अलॉटमेंट रिजल्ट आता है कि आपको ये कोर्स अलॉट हो गया है, उसके बाद आपको फीस जमा करनी होती है। और एक बार आपने फीस जमा कर दी किसी यूनिवर्सिटी में, मतलब आपका एडमिशन का पक्का हो गया, कंफर्म हो गया है, ठीक है। नीचे ध्यान से सुनिएगा, once the merit list cum allotment are release, check them carefully on admission portal dashboard. It is responsibility of candidate to check dashboard regularly for uh, after each round of seat allotment. If seat is allotted, candidate must complete all requirement admission formalities. तो ये इसका मतलब ये है कि आपको डेली बीएचयू का, ठीक है ना, अपना पोर्टल एक बार लॉगिन करके चेक करना है, क्योंकि अब सारी एक्टिविटी आपके पोर्टल से होगी और अगर आप कुछ भी मिस करोगे तो उसमें आपकी गलती है, ठीक है ना। तो डेली है, जैसे मतलब जब सीट अलॉट होता है फिर उसके बाद पेमेंट करना है, तो आप डेली एक बार चेक किया करो कि कुछ नया तो आपके पोर्टल में नहीं हो रहा है, ठीक है ना। उसके बाद दूसरी चीज देखिए क्या दिया है कि अगर कोई कैंडिडेट एडमिशन फी नहीं बीस तारीख तक पे कर पाता है, ठीक है, तो उसका मतलब क्या होगा कि जो उसको कॉलेज की सीट मिली है वो उससे हाथ धो बैठेगा, वो लूज कर देगा, won't be considered for any further allotment round. अगर एक बार आपको सीट मिला और आपने एडमिशन नहीं लिया तो आगे के किसी राउंड में नहीं पार्ट ले पाएंगे। अब जाके बाद में स्पॉट राउंड होता है, उसमें आप रजिस्ट्रेशन फिर से करके भले कर लेंगे, ठीक है। मतलब अगर आपको आपके मनपसंद सीट नहीं मिला कोई, तो भी अगर कोई भी सीट मिली है तो आप जरूर एक्सेप्ट कर लीजिएगा और अपग्रेडेशन पे डाल दीजिएगा। हो सकता है आगे चल के अपग्रेड होके आपको मनपसंद बाद में मिल जाए, समझे बात को। ये मत सोचिएगा कि हमको चाहिए था ये, ये मिला ही नहीं सर तो हम क्या करें। इसीलिए प्रीफरेंस लिस्ट में सारे सारे कॉम्बिनेशंस डाले जाते हैं। क्यों? क्योंकि भाई कोई भी तुम्हें मिल जाए और धीरे धीरे अपग्रेड हर राउंड में होते रहेगा, समझे बात को। To avoid last minute stress make sure to payment, मतलब वही बता रहा है कि मतलब आपको पेमेंट करते रहना है लास्ट मिनट अवॉइड करने के लिए, ठीक है ना। बाकी ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन को इन्होंने थोड़ा सा और फिर से अपडेट किया है, इसमें बहुत सारी चीजें बताई है, ठीक है ना। जैसे क्या इनका क्या बोलते हैं आ, ये सारी चीजें जो पहले इन्होंने नहीं दी थी जब देना चाहिए था, और अभी इन्होंने दिया है, ठीक है ना, जब सारी प्रक्रिया खत्म हो गई तब जाके दिया है, जिसमें इन्होंने सब्जेक्ट मैपिंग और ये सारी चीजें लिखी है, इसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन इसमें अलॉटमेंट रूल का बहुत मतलब है, ठीक है ना। और इसके बारे में डिटेल्ड में आपको अलॉटमेंट रूल पे एक वीडियो में बताऊंगा कि सीट अलॉटमेंट और कैसे अपग्रेड फ्रीज क्या होगा उसके बारे में बताया जाएगा, ठीक है ना। तब तक आपको कोई भी अगर डाउट है तो आप ये बुलेटिन खुद से भी पढ़ सकते हो, बाकी हम आपको समझाएंगे भी और आपको बताएंगे भी कि अपग्रेड कैसे होगा, कैसे आप एडमिशन कैंसिल कराओगे, ये सारी प्रोसीजर समझ में आएगा, ठीक है। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, all the best, love you बच्चों।